जय हिंद। इस वीडियो में लोग Alok Industries कंपनी के बारे में बात करेंगे। देखिए, टेक्सटाइल सेक्टर की जब बात होती है तो आज के समय में ट्राइडेंट और टूनी टेक्सटाइल के बाद Alok Industries जो कंपनी है जो लोगों की पहली पसंद बनती जा रही है। इसके पीछे कारण यह है कि पिछले अगर कुछ सालों में देखें, खासकर दो हज़ार बीस इक्कीस में, तो इसने मल्टी बैगर रिटर्न दिए हैं और लोगों को उम्मीद है कि इस साल भी यह स्टॉक एक मल्टी बैगर रिटर्न दे सकता है। तो क्या सच में यह ऐसा कोई रिटर्न दे सकता है? क्या फ्यूचर में इस, इसमें ग्रोथ आने की कोई पॉसिबिलिटी है? और फ्यूचरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से यह स्टॉक कैसा है, इस वीडियो में इसके बारे में तफसील से बताऊंगा। बस आप लास्ट तक बने रहिए, कमाल की वीडियो होने वाली है, काफ़ी कुछ सीखने और जानने को मिलेगा। आइए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो Alok Industries कंपनी है, आपको पता है टेक्सटाइल इंडस्ट्री से जुड़ी हुई कंपनी है और देखें तो ये कॉटन और पॉलिस्टर के सेगमेंट में काम करती है, अर्थात इससे जुड़ा हुआ प्रोडक्ट यह कंपनी बनाती है। और जब कोरोना आया था तब इसको पीपीई किट बनाने के ऑर्डर भी मिले थे। हालांकि पीपीई किट यह आज भी बनाती है और इसकी खासकर कोरोना के टाइम में पीपीई किट बनाने को लेकर इसको काफ़ी ज़बरदस्त कमाई हो गई थी। आज तो थोड़ा पीपीई किट का डिमांड कम हो गया, लेकिन फिर भी यह कंपनी पीपीई किट बनाती है। अब समझेंगे, इस कंपनी का मार्केट कैप है तेरह हज़ार नब्बे करोड़ रुपये, लगभग चौदह हज़ार करोड़ के आसपास इस कंपनी का वैल्यूएशन पहुंच चुका है। और Share Price देखेंगे अट्ठाईस रुपये पाँच पैसा आज के दिन का Share Price है। आज इसमें थोड़ी सी तेजी देखने को मिली है, पिछले कुछ समय से तो इसका Share Price डाउन ही जा रहा था। यहाँ समझेंगे आप ग्राफ में देखिए, अट्ठाईस मार्च के दिन से जब इसका Share Price चौबीस रुपये पचहत्तर पैसा था तो क्या शेयर में एक शानदार तेजी बनना शुरू हुआ था। लेकिन फाइनली पाँच अप्रैल के दिन से जब इसका Share Price अट्ठाईस रुपये पैंतालीस पैसा था तो इसमें डाउन ट्रेंड शुरू हो गया और Share Price नीचे जाने लगा, जो फाइनली आज देखेंगे तो इसमें तेजी के साथ थोड़ा सा Share Price ऊपर जाते हुए दिख रहा है। अब जैसा मैंने कहा कि अट्ठाईस मार्च के दिन से इसमें अप ट्रेंड शुरू हुआ था, तो उसी के बदौलत अगर मान लीजिए एक सप्ताह का मान कर चलते हैं तो देखेंगे पाँच दिन का इसका रिटर्न लगभग पाँच परसेंट का हो चुका है, मतलब पाँच दिन में इसने इतना रिटर्न दिया है। अगर बात करें एक माह में तो एक माह में लगभग अठारह परसेंट का शानदार रिटर्न इस स्टॉक ने दिया है। हालांकि अगर ओवरऑल एक साल का बात करें तो साल भर में सिर्फ बत्तीस परसेंट का ही रिटर्न इस स्टॉक ने बनाकर दिया है। बत्तीस परसेंट का रिटर्न कुछ मतलब पेनी स्टॉक तो इससे पाँच चार सौ पाँच सौ नॉर्मल स्टॉक भी दे ही देते हैं, इस हिसाब से इसका स्टॉक इसका रिटर्न काफ़ी कम है। इसके पीछे कारण ये है कि देखिए अगर लास्ट एक डेढ़ साल से देखें तो यह जो स्टॉक है कंसोलिडेशन रेंज में ही ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है और कंसोलिडेशन रेंज में भी देखेंगे तो बीस रुपये से लेकर तीस रुपये के बीच में इसका स्टॉक काफ़ी दिनों से इसका Share Price इसी के बीच में घूम फिर रहा है। तो जब तक इसे बाहर नहीं निकलेगा तब तक वास्तविक तेजी देखने को नहीं मिलेगी। हालांकि अगर इसी बीच देखेंगे तो इसने हाई भी बनाया था अपना पैंतीस रुपये अस्सी पैसा का, जो कि इसी साल जनवरी में बनाया था, और हाई बनाने के बाद Share Price नीचे जाने लगा, तब से देखेंगे तो बीस रुपये से लेकर तीस रुपये के बीच में घूम रहा है। अब समझिए ये तो हो गया बावन वीक का हाई, साल भर का हाई, लेकिन ऑल टाइम अगर हाई की बात करें तो इस स्टॉक ने अभी तक लगभग अस्सी रुपये का अपना शानदार हाई बनाया है और ये हाई बनाया था दिसंबर दो हज़ार सात में, दो हज़ार सात से दो हज़ार बाईस हो गया, इतने सालों में इसका जो Share Price है अस्सी रुपये को पार नहीं किया और अभी तो बहुत सालों के बाद पैंतीस रुपये तक पहुंचा था और आने वाले समय में क्या पैंतीस रुपये के लेवल को भी पार कर पाएगा, इसका पता इस वीडियो के लास्ट होने तक आपको चल जाएगा। आप समझते रहिए। एक नया अपडेट निकलकर सामने आया है, वो अपडेट यह है कि सात अप्रैल के दिन इसके आ, मतलब कल ही इस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है और यह मीटिंग इसलिए हुआ था क्योंकि इसके डायरेक्टर्स ने सेबी को बताया है कि अब क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है और यह रिजल्ट कंपनी के जो डायरेक्टर्स हैं चौदह अप्रैल के दिन फिर एक बार बैठक होगा और उस बैठक में जारी कर सकते हैं कि इसका जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट है कैसा आया है। यह जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है इसके ऊपर इस कंपनी का फ्यूचर डिपेंड होने वाला है। समझिए, इसके पिछले जो क्वार्टर का रिजल्ट आया था क्वार्टर थ्री का, वो रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया था। कंपनी को रेवेन्यू देखेंगे तो क्वार्टर थ्री में उन्नीस सौ दस करोड़ से बढ़कर सॉरी इक्कीस सौ बयालीस करोड़ लिखना चाहिए था, यहाँ उन्नीस सौ लिखा गया है, यहाँ इक्कीस सौ बयालीस करोड़ होगा। तो इसका रेवेन्यू क्वार्टर थ्री में उन्नीस सौ दस करोड़ से बढ़कर इक्कीस सौ बयालीस करोड़ हो गया था सिर्फ तीन माह में। और अगर प्रॉफिट देखें तो कंपनी क्वार्टर थ्री में प्रॉफिट में नहीं थी, एक लॉस मेकिंग कंपनी थी, लगभग चौरासी करोड़ का इसके पास लॉस था। लेकिन उस लॉस को रिकवर करते हुए क्वार्टर थ्री में कंपनी नौ लाख के लॉस तक ले आई, मतलब काफ़ी हद तक इसने अपने लॉसों को कम किया सिर्फ तीन माह में। और अर्निंग पर शेयर भी देखेंगे तो यह क्वार्टर टू में सॉरी क्वार्टर टू में निगेटिव में था, माइनस जीरो पॉइंट वन सेवन था, जो क्वार्टर थ्री में निगेटिव हट गया। हालांकि कुछ बढ़ा नहीं, लेकिन अच्छी बात है कि निगेटिव हट गया, सिर्फ जीरो जीरो रह गया। और अब जो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएगा तो उसमें अर्निंग पर शेयर कुछ भले पैसों में ही दिखे लेकिन बढ़ा हुआ दिखेगा। दिक्कत यह है कि कंपनी के ऊपर कर्जा बहुत अधिक है। देखिए कंपनी के ऊपर अभी भी चौबीस हज़ार दो सौ छप्पन करोड़ रुपए का कर्ज है। रिजर्व देखेंगे तो रिजर्व भी कुछ नहीं है, रिजर्व एकदम निगेटिव में माइनस अट्ठारह हज़ार तीन सौ इक्यावन करोड़ का। हालांकि इसमें प्रमोटर्स बहुत अच्छे खासा मात्रा में लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट इनकी हिस्सेदारी है और इसमें जो विदेशी निवेशक होते हैं उनकी भी हिस्सेदारी one point four five percent की है और विदेशी निवेशक इसमें अपना स्टेक धीरे धीरे बढ़ा रहे हैं। यह एक सुकून देने वाली खबर है। हालांकि टेक्सटाइल सेक्टर की जो कंपनियाँ होती है उसमें विदेशी निवेशक होते ही हैं, यह कोई बहुत मतलब अट्रैक्टिव बात नहीं है, लेकिन है और अपना स्टेक बढ़ा रहे हैं तो यह पॉजिटिव बात जरूर है। पब्लिक की हिस्सेदारी बाईस पॉइंट आठ एक प्रतिशत की है। यहाँ समझेंगे यह कंपनी 2013 तक डिविडेंड भी देती थी, लेकिन 2013 के बाद से इसने डिविडेंड देना बंद कर दिया है। अब समझेंगे 2013 में इसने दिसंबर में डिविडेंड दिया था 30 पैसा के आसपास। पेनी स्टॉक है तो पेनी स्टॉक पैसों में ही डिविडेंड देते हैं, लेकिन 2013 के बाद से इस कंपनी ने डिविडेंड नहीं दिया क्योंकि इसके ऊपर कर्जा बहुत अधिक है। कंपनियां डिविडेंड तभी देती हैं जब उनके ऊपर कर्जा नहीं रहे और कंपनी को ज़बरदस्त प्रॉफिट हो रहा हो। एक तो लॉस मेकिंग कंपनी, उसके बाद इसके ऊपर कर्जा भी है, ऐसे में कोई भी कंपनी डिविडेंड नहीं देगी। अब अगर ओवरऑल बात करें हमें इस कंपनी में करना क्या है, तो देखिए अगर आपका स्टेक इस कंपनी में है तो आप बेशक बने रहिए और तब तक बने रहिए जब तक आपको अच्छा खासा प्रॉफिट ना हो जाए। जब भी आपको प्रॉफिट होता है तो कम से कम आपने जो लागत लगाया है उस लागत को निकाल लीजिए और बाकी प्रॉफिट पड़े रहने दीजिए। अगर कंपनी अच्छा करती है तो आपको और अच्छा मुनाफा होगा। और अगर कोई नया व्यक्ति है इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो बेशक कर सकते हैं, लेकिन एक छोटी लागत के साथ। और लागत लगाने के बाद इस कंपनी से कोई बहुत बड़ा उम्मीद मत रखिएगा, वरना आपको नुकसान हो सकता है। तो उम्मीद करता हूँ आप मेरी बातों को अच्छे से समझ पा रहे होंगे। फिर भी अगर मन में कोई कन्फ्यूजन है, कोई सवाल है तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, जहाँ मैं सबसे बातें करता हूँ, उनकी बातों का रिप्लाई देता हूँ। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।